Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बहुत ही इंटरेस्टिंग सी रेसिपी बनाने जा रहे हैं, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज की जो इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है वो है एक कप मुरमुरे से इतनी टेस्टी और दानेदार बर्फ़ी। तो आप लोग देख के अंदाज़ा लगा सकते हो ये कितनी टेम्पटिंग और माउथ मेल्टिंग है। तो ये टेस्टी सी बर्फ़ी आप बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बना सकते हैं, ना तो मावा की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही चाशनी की। बिना किसी ताम झाम के आप इसको पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं और ना ही आपको गैस जलाने की ज़रूरत पड़ेगी। और हाँ, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मेरे सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लगभग दो कप मुरमुरे लिए हैं जो कि मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाते हैं और साथ में ही कुछ ड्राई फ्रूट्स। मैंने यहाँ पे डेसिकेटेड नारियल लिया है, थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम। और यहाँ पे मैंने चार बड़े चम्मच चीनी ली है और मैंने साथ में ही चार बड़ी चम्मच मलाई भी ली है। तो ये मलाई घर में जो दूध गर्म करने के बाद ऊपर सेपरेट हो जाती है, उसी मलाई को मैंने मिक्सी में एक दो बार चर्न कर लिया, जिसके बाद आप लोग देख सकते हो कितना मक्खन जैसा स्मूथ सा टेक्सचर आ गया है। तो चलिए अब हमने जो मुरमुरे लिए हैं उनको मिक्सी में डाल के अच्छे से पीस लेंगे। तो लीजिए मुरमुरे पिस चुके हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसका कितना फाइन पाउडर बनके तैयार हुआ है। अगर ये एक बार में फाइन नहीं हो पाता है तो आप इसको एक बार छान लीजिए और दोबारा पीस लीजिए। तो चलिए अब हम चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक बोल ले लिया है, उसमें इस पाउडर को इस तरीके से पलट लेंगे। अब हमने क्या करना है, एक जार लेंगे, उसमें जो हमने चीनी ली थी उसको डालेंगे और साथ में डेसिकेटेड नारियल और काजू बादाम को इसमें डाल देंगे और इन सभी चीज़ों का एक फाइन पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए इनका पाउडर बन के तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे आप लोग इसका भी टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा फाइन हो चुका है। तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हो। लाइक किसी को गरी का टेस्ट वगैरह पसंद नहीं होता है तो आप गरी को स्किप कर दीजिए, आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हैं वो आप डाल सकते हैं। तो इस पाउडर को मैंने एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पाउडर भी बहुत फाइन बनाया है। तो यहाँ पे जो मैंने मुरमुरे का पाउडर बनाया है उसमें ये प्रॉब्लम आप लोगों को आ सकती है। लाइक मुरमुरा अगर 10 या 15 दिन रखा हुआ हो तो उसमें मॉइस्चर हो जाता है, जिसके बाद वो पीसने से पिसता नहीं है। तो ऐसे में आप क्या करें, या तो उसको धूप में सुखा लें या अगर आप जल्दी में हैं तो कढ़ाई में हल्का सा रोस्ट कर लीजिए, जिससे वो कुरकुरे हो जाएंगे और बहुत आराम से पिस जाएंगे और इस तरीके का फाइन पाउडर आपको मिल जाएगा। तो लीजिए यहाँ पे मिठाई बनाने की सारी तैयारियाँ हो चुकी हैं। तो अब हम बनाते हैं मिठाई, जिसके लिए मैंने एक मिक्सिंग बोल लिया है और जो मुरमुरे का पाउडर था उसको मैंने इसमें पलट लिया है।
अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स और चीनी का पाउडर बनाया था वो इसमें डाल लेंगे। और साथ में ही मैंने यहाँ पे चार चम्मच मिल्क पाउडर लिया है, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं या फिर आप इसको स्किप कर सकते हैं। मिल्क पाउडर डालने से हल्का सा मावे का टेस्ट आने लगता है, जो कि मिठाई में बहुत अच्छा लगता है। अब हम इसमें मलाई डालेंगे तो यहाँ पे मैंने पहले दो चम्मच मलाई डाली है, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मेरा नया चैनल है तो मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पे मैंने मलाई और जो पाउडर वगैरह था वो उसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो यहाँ पे मलाई थोड़ी कम लग रही थी तो मैंने बाद में एक चम्मच मलाई और डाल दी है। इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें जो कटोरी में दूध रह गया था वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करके एक डो बना के तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से हम हाथों से इसको मैश कर लेंगे अच्छे से। तो लीजिए यहाँ पे ये जो मिक्सचर था वो डो की फॉर्म में आ चुका है। तो अब हम इसको हल्का सा चिकना कर लेंगे। यहाँ पे इसकी कंसिस्टेंसी मिठाई बनने के लिए एकदम से परफेक्ट हो चुकी है। तो चलिए अब हमने यहाँ पे ली है एक थाली। आप इसकी जगह कोई मोल्ड भी ले सकते हो। थाली को मैंने हल्का सा ग्रीस कर लिया है। यहाँ पे आधी थाली में मिठाई हमारी जम जाएगी, इस वजह से मैंने आधी थाली को ही ग्रीस किया है। तो जो डो हमने बना के तैयार किया था उसको थाली में रख लिया है और इस तरीके से उंगलियों से प्रेस कर करके अच्छे से हम सेट कर लेंगे यहाँ पे। आप किसी भी तरीके से इसको सेट कर लीजिए, मैंने यहाँ पे इसको स्क्वायर शेप में सेट किया है। So it's time to decorate. तो इसको डेकोरेट मैंने किया है बादाम से, जिसको मैंने लॉन्ग स्लाइस में काट लिया है और इसको इस तरीके से इसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। तो आप बादाम की जगह किसी भी ड्राई फ्रूट से डेकोरेट कर सकते हैं या फिर चांदी का बर्क लगाना चाहें तो चांदी का बर्क लगा सकते हैं। डेकोरेशन बिल्कुल आप पे डिपेंड है, आपको जिस तरीके से डेकोरेट करना है। तो साथ में ही मैंने यहाँ पे डेसिकेटेड नारियल लिया है, जिसमें ग्रीन फ़ूड कलर ऐड कर दिया था, जो आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। तो एक बार हम इस तरीके से अपने हाथ से इसको प्रेस कर देंगे ताकि बादाम इधर उधर फैले ना। तो आप इसको या तो 10 से 15 मिनट के लिए रख दीजिए फ्रिज में, या फिर आप रूम टेम्परेचर पे भी इसको छोड़ देंगे तो भी ये बहुत आसानी से जम जाएगी। उसके बाद आप किसी भी शेप में इसके पीस कट कर लीजिए, आपको जिस भी तरीके से काटने हो काट सकते हैं। तो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये कितनी दानेदार मिठाई बनके तैयार हुई है, बहुत ही जल्दी और कितने कम इंग्रेडिएंट से।
तो अब मैं इसका एक पीस आप लोगों को दिखाती हूँ। तो आप लोग देख सकते हो कितनी टेस्टी, टेम्पटिंग और डिलीशियस सी मिठाई बनके तैयार हुई है। तो देखिए, इतनी दानेदार मिठाई आप बिना मावा के बना ही नहीं सकते हो। तो यहाँ पे मैंने कितने कम इंग्रेडिएंट से ये मिठाई बनाई है और इसको बनाने में मुश्किल से पाँच से दस मिनट लगे थे। तो ये रेसिपी तो यहीं पे ख़त्म होती है। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, अपना ख्याल रखिए। बाय।